Maharashtra के किसान एक बार फिर उग्र हो गए हैं और अपनी मांगों को लेकर दो दिवसीय प्रदर्शन कर रहे हैं और इसी सिलसिले में एकजुट हुए किसान आज गुरुवार को मुंबई के आजाद मैदान में पहुंचे हैं। किसान और आदिवासी लोक संघर्ष समिति के बैनर तले करीब दस हजार किसान अपनी मांगों को लेकर प्रदर्शन करते हुए सुबह साढ़े चार बजे चूना भट्टी के सोमैया मैदान से मुंबई के आजाद मैदान के लिए रवाना हुए थे। लोक संघर्ष मोर्चा की अगुवाई में किसान दादर पहुंचे और कुछ ही देर में आजाद मैदान भी पहुंच गए। अपनी मांगों को लेकर किसानों ने बुधवार को थाने में प्रदर्शन शुरू किया था। इससे पहले इसी साल मार्च में ऐसा ही बड़ा प्रदर्शन हुआ था, जब पच्चीस हजार किसान नासिक से मुंबई आए थे। इस मोर्चे में पुरुष और महिलाओं के अलावा बच्चे और बुजुर्ग भी शामिल हैं। सुरक्षा के मद्देनजर भारी पुलिस बल को मोर्चे के साथ तैनात किया गया है। पुलिस के अधिकारी खुद भी मौजूद हैं। करीब छह महीने पहले भी अपनी मांगों को लेकर किसानों ने मोर्चा निकाला था, जिसके लिए सरकार ने छह महीने का वक्त मांगा था। फिलहाल महाराष्ट्र जनसभा का शीतकालीन सत्र चल रहा है और अब देखना दिलचस्प होगा कि महाराष्ट्र सरकार इन किसानों के लिए क्या कुछ करती है या फिर से एक बार इन्हें आश्वासन देकर अपने घर वापस भेजती है। आज दिन भर ये आंदोलनकारी किसान मुंबई के आजाद मैदान में ही बैठकर आंदोलन करेंगे।